नमस्कार, मैं डॉक्टर अलंकार तिवारी, डाइबिटीस, थाइरोइट एबन हॉर्बोन रोग विशिशग्य, बारा नसी से, गर्मियों का मौसम आ गया है, और गर्मियों के साथ एक जो सबसे अच्छी और सबसे पसंदीदा चीज है लोगों की वो है आम, मैंगो, तो ये आम का भी सीजन है, आम का भी मौसम है, जिसके लिए लोग साल भर इंतजार करते हैं खाने के लिए, पर मदुमेह के जो भी रोगी हैं, मदुमेह के व्यक्ति हैं, जो डाइबिटीस है जिनको, तो सामानिय तर ये धालना है और बोला जाता है कि ऐसे लोगों को आम नहीं खाना चाहिए, तो क्या ऐसा होता है, ऐसा होना चाहिए, क्या उन्हें हम पूरी तरीके से वंचित रखें, आम से, लेकिन ऐसा नहीं है, और बात ये है कि किस तरीके से खाना है, कैसे खाना है, अगर हम इन चीजों का ध्यान रखेंगे, तो हम बिना अपने ब्लेट शुगर लेवल को बढ़ाए, इस आम का आनन ले सकते हैं, क्योंकि जहां तक एक बात आती है, एक चीज होती है, ग्लाइसमिक इंडेक्स, यानि जो आम होता है, उसका ग्लाइसमिक इंडेक्स तिरपन पच चवण के असपास होता है, तो बहुत ज़्यादा इंडेक्स नहीं है, इसलिए आम को हम एक अगर बड़ा आम है, तो उसका हम जो है, दो ती जो स्लाइस है, आधा आम करीब खा सकते हैं, और अगर छोटा है साइ दिन का खाना है और रात का खाना है, उसके साथ आम को कभी न खाएं, बलकि बीच का जो समय है, जैसे अगर सुबह में 11.30 का बज़े का टाइम, या शाम को जो समय है, साड़े 5-6 का टाइम, यानि दो मुख्य आहार के बीच का जो समय है, उसमें आप आम को खा सकते हैं, आ दो आगी निवसके में हैं, या चुछ और चीज़ों को मिला के न लें, इसको सिर्फ आप आम को खाएं, और इसके साथ कोई और ऐसी चीज मत खाएं, जिसमें की कार्भोाइडारेट cathedral content जादा हो, तो सिर्फ आम को खायं, क्योंकि आम खाने के अपने खुद के भी फायते ह तो आप आम का स्वाथ जो है इन गर्मियों में बिलकुल ले सकते हैं बस थोड़ी सी जो है अपनी चीजों को अपने इन बातों को ध्यान में रखते हुए और हां दूसरी सबसे बड़ी बात और सबसे जरूरी चीज है कि इस टाइम पे आपका ब्लेट ग्लुकोस लेवर तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माधियम से आपको कुछ जानकारी मिली होगी और अगली बार कुछ और नई जानकारियों के साथ मैं फिर से आपके सामने आओंगा नमस्कार